नमस्कार बच्चों, आज हम भाशा के रूप के बारे में पढ़ेंगे, इससे पहले मैं आपको बच्चों भाशा के बारे में बता चुकी हूँ कि भाशा किसे कहते हैं, अपने मन की बहाओं को परकड करने का जो माध्यम हो क्या है, भाशा का उधगम कैसे हुआ, भाशा के आप देखें बिच्चे क्या है कि भाषा का ज्यान होने के पश्चाथ ठीक है, ये जानना चरूरी था कि इसके कितने रूप होते हैं, तो भाषा द्वारा अपने विचारों को प्रकट करने के दो माध्यम हैं, यानि दो रूपों से हम अपने विचारों को क्या कर सकते हैं, एक है आपका बोल कर और एक है लिख कर, इस प्रकार हम कह सकते हैं कि भाषा के कितने रूप हैं, दो रूप हैं, मौखिक भाषा और लिखिट भाषा, मौखिक यानि ओरल लेंग्वेज, अब मौखिक भाषा क्या होती हैं, मौखिक का अर्थ होता है, मुख से बोला गिया, यानि मूख से बोल कर, देखे बचे, हम अपने द्यानिक जीवन में सबसे ज़्यादा मौखिक भाषा का प्रियोग करते हैं, क्योंकि इसी भाषा के द्वारा हम अपने विचारों को दूसरों के सामने प्रकट करते हैं, और भाषा का मौल रूप कौन से है बचे, मौखिक रूप, यानि मौखिक रूप ही भाषा का मौल रूप है, वाद विवाद, समवाद, नाटक, भाषन, कविता, पाड, संगीत, आदी का माध्या मौखिक होता है, देखे अगर हमें किस से वाद विवाद करना हो, वारता लिखित भाशा यानी Ritter Language, भाशा के इस रूप में हम अपने मन के भावों या विचारों को दूसरों के सामने लिख कर प्रकड़ करते हैं, आप दूसरों के विचारों को भी लिखित रूप में क्या करते हैं, ग्रहन करते हैं, यहे भाशा लंबे समय तक सुरख्षित रहती ह समाचर पत्रों पत्रिकाओं पुस्तकों आदी की भाषा लिखित होती है ठीक है बच्छे अब देखिए जैसे हमारी किताबे हैं ठीक है किताबे भाषा का कौन सा रूप है लिखित रूप है क्योंकि इसमें हम लिखित रूप में इनको क्या करते हैं पढ़ते हैं अखबार ह इन सब का माध्यम जो होती है वह है लिखित होती है और देखे इनको हम लंबे समय तक भी क्या कर सकते हैं सुरक्षित रख सकते हैं यानि भाशे के कितने रूप हैं मौखिक रूप और लिखित रूप भाशे का मूल रूप कौन से हैं मौखिक रूप है क्योंकि मौखिक रू कि भाशा के द्वारा हम अपने विचारों को क्या कर सकते हैं प्रकट कर सकते हैं यह परिवर्तन शील है परिवर्तन यानि चेंज कि भाशा में निरंतर क्या होता रहता है परिवर्तन होता रहता है यह दुनी संकेतों की एक व्यवस्ता है उच्छे मैंने आपको पहले ही बता निकलते हैं अब हैं आपकी भाशा की इकाय़ बाशा की नियler लिके इकाय़ है आप मुखसे निकलने वाली परतिक • Dhu Sen2 होती है ठीक है आपको मैंने पहले ही बताया है कि हमारे मुख से क्या निकलती है सुतंतर धुनिया निकलती है जो बिना किसी रुकावट के निकलती है आदी मानव भी पहले इसी भाशा का प्रियों करता था यानि उसके मुख से कुछ सुतंतर धुनिया निकलती थी और इनी ध बाहाशाका क्या किया। आउष्कार किया था। दूसरा सबसे प्रमुक वर्न वर्न कहा है वह मौल दोनी जिसे एक खंड नहीं किये जा सकते। ध्यान अकना बच्छों यहां पर आपको थोड़ा सा भुख में गलत प्रिंट कर दिया गया है। यहां का है कि वर्ण होता है भाषआ की वह चोटी से चोटी इकाई जिसके खंड नहीं किये जा सकते उसे क्या कहते हैं वर्ण कहते है और बच्छे हमारे हिंदी वर्ण माला में भी क्या है चवालिस वर्ण है यानि आपने भाषआ में पढ़ा होगा स्वर और व्यंजन पड़े होंगे तो स्वर और व्यंजन क्या है वर्णों से मिलकर ही बनते हैं जिनके टुकुर यह से आप देखो ओ, आ, यह ऐसी धुनिया है कि जिनके हम खंड नहीं किये नहीं कर सकते हैं तीसरा है आपका शब्द अब देखिए वर्णों से ही क्या बनते हैं? शब्द बनते हैं ठीक है? वर्ण के साथ तक समू से शब्द बनते हैं अब वर्णों से हम ऐसे शब्द बनाते हैं जिनका कोई ने कोई अर्थ निकलता है जैसे हमने बनाया क प्लस ल क और ल को मिलकर क्या बना दिया कल बना दिया ठीक है कलम कलम यानि तीन वर्णों को मिला कर क्या बना दिया कलम बना दिया तो वर्णों से ही क्या बनते हैं शब्द बनते हैं अब शब्दों से ही बच्चे क्या बनते हैं वाक्य बनते हैं शब्द समू का ऐसा विन्यास जिससे अर्थ एक ऐसा समो जो विवस्तित हो तथा कोई सार्थक अर्थ प्रकट करता हो उसे वाक्य कहते हैं ठीक है सार्थक अर्थ यानि वाक्य का कोई ना कोई अर्थ अवश्य निकलना चाहिए जैसे मोहन बाजार जाता है अब देखें से मोहन भी शब्द है बाजार भी शब्द है जात सुपूर्ण हो गया समझ में आया बच्चो बाशा के कितने रूप हैं दो रूप हैं मौखिक और लेखिट अब हम तीसरा टॉपिक पढ़ेंगे बोली ठीक है अब बोली क्या है भाशा तो हम समझ गए विचारों को प्रकट करने का एक माध्यम है लेकिन बोली क्या है देखि जब कोई भाशा किसी सीमित छेत्र में बोली जाती है तो वहां की बोली बन जाती है जैसे भाशा पूरे भाशा का जो छेत्र है वो विस्तृत है यानि पूरे देश में भाशा का प्रियोग किया जाता है लेकिन बोली जो है वो देश के किसी विशेस इस्थान पर ही क्या क सिमित छेतर में वहां के लोग मुसली कौन सी भाषा का प्रियोग करते हैं पंजाबी भाषा का प्रियोग करते हैं तो पंजाबी भाषा क्या है पंजाब की क्या है बोली है जो पंजाब में ही बोली जाती है आप देखिए जैसे आपका गुजराती भाषा होगे तो गुजर बोली बोली में बता दिया भाशा और बोली में क्या अंतर है कि भाशा का जो चित्र है वह विस्त्रित होता है बोली का च्छेत्र बहुत सीमित होता है बोली में लोगई गाय जाते हैं बोली के अपना इना कोई लिsstूर्णा रचना नहीं होती है अगर उसमें कोई लिsstूर्णा होती है तो वहां की उपभाशा बन जाती है ब्रज अवधी बोलियां थी किंटो सूरसागर वा रामचरित मानस की रचने करन उपभाशा बन गई देखे ब्रज और अवधी जो भाशाएं थी वो भी क्या थी बोली थी लेकिन जो तुलसीदास जी थे सूरदास जी थे उन्हो बहुत बड़े छेत्रे में बोली समझी जाती है अब देखे बिचे हिंदी भाशा जो है वो पूरे भारत में क्या की जाती है बोली और समझी जाती है पर छेत्र विशेश में किसी विशेश बोली का व्यवहार होता है फिर मैंने जैसे भी आपको बताया कि हिंदी भाशा म लिकिन बोली किसे से में चेत्र में बोले जाने वाले लोग बोलते हैं यिसे में थे पो आगे के कारे हों यहां पूरी और बैतली आदी भाशाए हैं, अब हैं भाशा वो बोली में अंतर, वो मैंने आपको बता दिया कि भाशा वो बोली में अंतर है, भाशा का छेतर विस्तृत है, जब कि किसी स्थानिय चेतर में बोली जाने वाली वहां की भाशा बोली होती है, भाशा में साहिते रचना होती है, और बोली में कोई साहते रचना नहीं होती। भाशा में हमारे जितने भी राष्ट के जितने भी कारे हैं, वो भाशा में ही किये जाते हैं। बोली का प्रयोग केवल विशेश छेतर में बोलचाल के लिए ही किया जाता है। भाशा का रूप इस्तिर और मानक होता है, जब की बोली का रूप गतिशील और अमानक होता है। समझ में आया इसके बाएं दिकी हमारा जो नेक्स टॉपिक है वो है लिपी। अब भाशा हमने पढ़ लिया भाशे के रूप पढ़ लिया लेकिन अब भाशा की लिखने का जो रूप है उसे क्या कहा जाता है उसे लिपी कहा जाता है ठीक है मौखिक रूप से निकलने वाली धुनियों को अंकित करने के लिए विबिन भाशों में अलग अलग चिन निश प्रतिक भाषा की अपनी लिपी होती है। जैसे हिंदि की लिपी क्या है? देवनागरी लिपी पहीं सलस्कृत, मराठी, नेपाली आदी भाषाईं भी लिखी जाती है। देव नागरी लिपी का विकास ब्रहमी लिपी से माना जाता है इसे नागरी लिपी के नाम से भी जाना जाता है ठीक है जानी हमारी जो भाशा है हिंदी भाशा है इसको लिखने के लिए जो लिपी है वो क्या है आपकी उसे लिपी कहा जाता है और वो लिपी है आपकी देव लिपे नागरी लिपी का विकास ब्रहमी लिपी से हुआ है। रोमन है, जर्मन, जर्मन भाषा की लिपी कौन सी रोमन है, अर्बी की फार्सी है, फार्सी की फार्सी है, उर्दू की फार्सी है, सस्कृत की देवनागरी है, मराथी, मराथी की देवनागरी है, पंजाबी की गुर्मुखी है, तमिल की तमिल है, गुजराती की गुजराती ह नि हिवा नागरी लिपी को विञ्ग्यानिक लिपी भी कहा जाता है ठीके इस लिपी में पर्तेक बंड के लेकं ही तु अलग अलग संकेतिक चिन नियत चे इसाने बाइ। जिन रिधारत के गए हैं देखें जैसे हमारे देवनागरी लिपी है तो वह बाई से दाई लिखी जाती है ठीक है इस लिपी का परतेक अक्षर एक वक्र है यह लिपी भारत के अन्य लिपियों के निकट है ठीक है यानि जो हम लिपी देवनागरी लिपी है जिस जो हिंदी भाशा की लिपे है वो अन्य भाशाओं की लिपियों के क्या है अत्यदिक निकट है